नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, बालों की किसी भी प्रकार की समस्या हो उसके लिए आज हम आप सभी के लिए घरेलू औषधियों के द्वारा इलाज लेकर के आए हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है कि हमारे बाल जो हैं वो बेहद ही खूबसूरत रहें, काले रहें और घने रहें। लेकिन होता क्या है कि समय के साथ बाल सफ़ेद होने लगते हैं, किसी किसी के असमय होने लगते हैं, बाल गिरने लगते हैं, टूटने लगते हैं, क्योंकि बाहर पोल्यूशन इतना है जिसकी वजह से ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो आइए आज हम सभी जानते हैं कि अपने बालों को किस प्रकार से हेल्दी रख सकते हैं। अमरबेल, जी हाँ, 250 ग्राम अमरबेल को लगभग 3 लीटर पानी में उबाल लीजिए आप। इसके बाद आपको क्या करना है, जब पानी आधा रह जाए तो उसे उतार लेना है। सुबह इससे बालों को धोना है आपको। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके बाल लंबे हो जाएंगे। इसके बाद त्रिफला का प्रयोग। त्रिफला के 2 से 6 ग्राम चूर्ण में लगभग 1 ग्राम का चौथा भाग लौह भस्म मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से बालों का झड़ना बंद हो जाता है। इसके बाद कलौंजी का नंबर आता है। कलौंजी से भी आप अपने बालों को लंबा बना सकते हैं। 50 ग्राम कलौंजी 1 लीटर पानी में उबाल लेना है आपको। इस उबले हुए पानी से बालों को धोना है। इससे बाल एक महीने में ही काफ़ी लंबे हो जाते हैं। इसके बाद नीम से, नीम और बेर के पत्तों को पानी के साथ पीसकर सिर पर लगा लें और इसके 2 से 3 घंटों के बाद बालों को धो लें। इससे बालों का झड़ना कम हो जाता है और बाल लंबे भी होते हैं। इसके बाद लहसुन, लहसुन का रस निकालकर सिर में लगाने से बाल उगने लग जाते हैं। सीताफल का प्रयोग करके भी आप अपने बालों को लंबा बना सकते हैं। सीताफल के बीज और बेर के बीज के पत्ते बराबर मात्रा में लेकर पीस लें, बालों के जड़ों में इसे लगाएं। ऐसा करने से बाल लंबे हो जाते हैं। इसके बाद आम से बालों को आप देखिए कैसे कर सकते हैं सही। 10 ग्राम आम की गिरी को आंवले के रस में पीसकर बालों में लगाइए आप। इससे बाल लंबे और घुंघराले हो जाएंगे अगर आप लगाते हैं ये औषधि तो। इसके बाद शिकाकाई और सूखे आंवले को 25-25 ग्राम लेकर, यानी कि 25-5 ग्राम लेकर के थोड़ा सा कूटकर इसके टुकड़े कर लेना है। इन टुकड़ों को 500 मिलीलीटर पानी में रात को डालकर भिगो देना है। सुबह इस पानी को कपड़े के साथ मसल कर छान लेना है और इससे सिर की मालिश करना है। 10 से 20 मिनट बाद नहा लेना है। इस तरह शिकाकाई और आंवलों के पानी से सिर को धोकर और बालों के सूखने पर नारियल का तेल लगाने से बाल लंबे, मुलायम और चमकदार बन जाते हैं। गर्मियों में यह प्रयोग सही रहता है। इससे बाल सफ़ेद नहीं होते हैं। अगर बाल सफ़ेद हो भी जाते हैं तो वह काले हो जाते हैं।
इसके बाद मूली का प्रयोग। आधी से एक मूली रोजाना दोपहर में खाना खाने के बाद काली मिर्च के साथ नमक लगाकर खाने से बाल काले और लंबे हो जाते हैं। इसका प्रयोग तीन से चार महीने तक लगातार करें। एक महीने तक इसका सेवन करने से कब्ज, आफरा और अरुचि में आराम मिलता है। मूली जिसके लिए फायदेमंद हो वहीं इसका प्रयोग कर सकते हैं, ये ध्यान रखें। अगर आपको वर्जित है तो ना लें। आंवले का प्रयोग। सूखे आंवले और मेहंदी को बराबर मात्रा में लेकर शाम को पानी में भिगो दें। प्रातः यानी कि सुबह इससे बालों को धोएं। इसका प्रयोग लगातार कई दिनों तक करने से बाल मुलायम और लंबे हो जाएंगे। इसके बाद ककड़ी का प्रयोग। ककड़ी में सिलिकॉन और सल्फर अधिक मात्रा में होता है जो बालों को बढ़ाते हैं। ककड़ी के रस से बालों को धोने से तथा ककड़ी, गाजर और पालक सबको मिलाकर रस पीने से बाल बढ़ जाते हैं। यदि यह सब उपलब्ध न हो तो जो भी मिले उसका रस मिलाकर पी लें। इस प्रयोग से नाखून गिरना भी बंद हो जाता है। इसके अलावा आप रीठा का प्रयोग कर सकते हैं। कपूर कचरी 100 ग्राम, नागरमोथा 100 ग्राम, कपूर तथा रीठे के फल की गिरी दोनों को 40-40 ग्राम ले लीजिए। शिकाकाई 250 ग्राम और आंवले 200 ग्राम की मात्रा में ले लेना है आपको। सभी का मिक्स करके चूर्ण तैयार कर लेना है। इस मिश्रण के 50 ग्राम चूर्ण में पानी मिलाकर लुगदी यानी कि लेप बना लेना है आपको और इसे बालों में लगाना है। इसके पश्चात बालों को गर्म पानी से खूब साफ कर लेना है। इससे सिर के अंदर की जूं, लीकें मर जाती हैं और बाल मुलायम हो जाते हैं। रीठा, आंवला, सिकाकाई तीनों को मिलाने के बाद बाल धोने से बाल सिल्की, चमकदार, रूसी रहित और घने हो जाते हैं। इसके अलावा आप गुड़हल का भी प्रयोग कर सकते हैं। गुड़हल के फूलों के रस को निकालकर सिर में डालने से बाल बढ़ते हैं। गुड़हल के पत्तों को पीसकर लुगदी बना लें। इस लुगदी को नहाने से दो घंटे पहले बालों की जड़ों में मालिश करके लगाएं। फिर नहाएं और इसे साफ कर लें। इस प्रयोग को नियमित रूप से करते रहने से न केवल बालों को पोषण मिलेगा बल्कि सिर में भी ठंडक का अनुभव होगा। गुड़हल के पत्ते और फूलों को बराबर की मात्रा में लेकर पीसकर लेप तैयार करें। इस लेप को सोते समय बालों में लगाएं और सुबह धोएं। ऐसा कुछ दिनों तक नियमित रूप से करने से बाल स्वस्थ बने रहते हैं। गुड़हल के ताज़े फूलों के रस में जैतून का तेल बराबर मात्रा में मिलाकर आग पर पकाएं। जब जल का अंश उड़ जाए तो इसे शीशी में भरकर रख लें। रोजाना नहाने के बाद इसे बालों की जड़ों में मल मल कर लगाना चाहिए। इससे बाल चमकीले होकर लंबे हो जाते हैं। इसके बाद शंख पुष्पी का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। शंख पुष्पी से निर्मित तेल हर रोज लगाने से सफ़ेद बाल काले हो जाते हैं। इसके बाद भांगरा। बालों को छोटा करके उस स्थान पर जहां पर बाल न हो, भांगरा के पत्तों के रस से मालिश करने से कुछ ही दिनों में अच्छे काले बाल निकलते हैं, जिनके बाल टूटते हैं या दो मुँहे हो जाते हैं, उन्हें इस प्रयोग को अवश्य ही करना चाहिए। त्रिफला के चूर्ण को भांगरा के रस में तीन बार उबाल देकर अच्छी तरह से सुखाकर खरल यानी कि पीस कर रख लें। इसे प्रतिदिन सुबह के समय लगभग दो ग्राम तक सेवन करने से बालों का सफ़ेद होना बंद हो जाता है तथा इससे आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। आंवलों का मोटा चूर्ण करके चीनी के मिट्टी के प्याले में रखकर ऊपर से भांगरा का इतना डालें कि आंवले उसमें डूब जाएं। फिर इसे खरल करके सुखा लेते हैं। इसी प्रकार से सात उबाल दे करके सुखा लेते हैं। उसके बाद प्रतिदिन तीन ग्राम की मात्रा में ताज़े पानी के साथ सेवन करना है इसको आपको। असमय ही बालों का सफ़ेद होना बंद हो जाएगा अगर आप प्रयोग करेंगे तो। यह आंखों की रोशनी को बढ़ाने वाला होता है, उम्र को बढ़ाने से रोकता है ये, यानी कि उम्र आपका बढ़ा हुआ नहीं दिखेगा। भांगरा, त्रिफला, अनंत मूल और आम की गुठली का मिश्रण तथा 10 ग्राम मंडूर कल्क एवं आधा लीटर तेल को एक लीटर पानी के साथ पकाइए। जब केवल तेल शेष बचे तो इसे छान कर रख लीजिए। इसके प्रयोग से बालों के सभी प्रकार के रोग मिट जाते हैं। अनंत मूल की जड़ का चूर्ण दो दो ग्राम दिन में तीन बार पानी के साथ सेवन करने से सिर का गंजापन दूर होता है। इसके बाद नंबर आता है तिल का। तिल के पौधे की जड़ और पत्तों के काढ़े से बालों को धोने से बालों पर काला रंग आने लगता है। काले तिल के तेल को शुद्ध करके बालों में लगाने से बाल असमय में सफ़ेद नहीं होते हैं। प्रतिदिन सिर में तिल के तेल की मालिश करने से बाल हमेशा मुलायम, काले और घने रहते हैं। तिल के फूल और गोखुर को बराबर मात्रा में लेकर घी और शहद में पीसकर लेप बना लें। इसे सिर पर लेप करने से गंजापन दूर होता है। तिल के तेल की मालिश करने के एक घंटे बाद एक तौलिया गर्म पानी में डुबोकर उसे निचोड़कर सिर पर लपेट लें तथा ठंडा होने पर दोबारा गर्म पानी में डुबोकर निचोड़कर सिर पर लपेट लें। इस प्रकार पाँच मिनट लपेटे रखें, फिर ठंडे पानी से सिर को धो लें। ऐसा करने से बालों की रूसी दूर हो जाती है और आपके बाल हेल्दी एवं मजबूत बन जाते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपने बालों की केयर कर सकते हैं होममेड रेमेडीज़ के द्वारा। इस प्रयोग को करने में आपको वक्त लगता है थोड़ा ज़्यादा, लेकिन आपके बाल हेल्दी रूप से मजबूत होते हैं और काले होते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।